आगामी दिनों में होने वाले चुनाओं के पहले शराब तसकर जीले में सक्री नजर आ रहे हैं नित ने परियोग कर भारी मातरा में शराब का परिवहन हो रहा है बिती रात मेंगाओ पुलिस ने शक के आधार पर एक ट्रक को रोग कर जाच की जिसमें करीब 10 लाग रुपे मुल्य की करीब 116 पेटी शराब के साथ चालक को हिरासत में लिया है पुलिस को छकाने के लिए तसकरों ने सबजी के रेट के बीच सराब पेटे चुपाई थी लेकिन इनकी ये चाला की काम नहीं आई एस पी मनोर सिंग बारिया ने बताया कि मुख्बिर से मिली सूचना के आधार पर मेंगाउ पुलिस ने रहीवार को थाने के सामने नाकामंदिय लगाई यहां से गुजर रहे मेनी ट्रक हरियाना पासिंग आईसर वाहन को संदे के आधार पर रुखा गया वाहन की तलासे लेने पर उनमें सब्जी केरेट जम्य हुए थे बारिकी तो जायश की तो केरेट के बीच महंगे ब्राइन के अंग्रेजी शराब की वोतले मिली वाहनों का अभी रक्षा में लेकर खड़ा किया गया है जिसमें अलग-अलग ब्राइन की करीब एक तो सोला पेटी शराब परामद हुए बीरो रिपोर्ट खरकॉन यह कल पुलीस थाना मेन गाउं को मुगबिट से सुचना पराप्त हुए थी कि एक आईसर आ रही है हर्याना पासिंग है जिसके अंदर सराब की तसकरी की जा रही है जिसके आधार पुलीस द्वारा चेकिंग लगाए गई तो उसमें गाड़ी के अंदर कार्टून में खाली कार्टून के बीच में रखके सराप की तसकरी की जाया थी जिसकी चेकिंग करने पर उसमें से गाड़ी के अंदर से अंग्रेज जी मिगडाल नंबर वन की 38 पेटी, आल सिजन की 29 पेटी टूबर्ग कंपनी की 49 पेटी जब्त की गई जिसकी कूल 1180 बल्क लिटर, सराप्ती जिसका मुल्य 9,62,000 है और आइसर जब्त किया गया जिसकी कीमत करीबन 20 लाग है टोटल ये कारवाही थाना मेंगाउं द्वारा की गई है जिसमें एक आरोपी यूपी का गिरपतार किया गया है और जिससे पुष्टाच की जा रही है और थाना आइस जिसमें कारवाही था जिसमें कारवाही था ये अच्छी लंबी कारवाही है जिसमें स्रीमान IGP, DIG, मौधर और SP साफका निर्दयसल में जिसमें चुनाव को प्रवायद करने की शक्तर में इस तरह से शराब तसकरिक रोखने के लिए कारवाई के लिए निर्देश दिये गे थे इसके आधर पर थाना में इंगा द्वारा अच्छी कारवाई की गई यह अभी विवेचना में इससे पुछताच की जाएगी हर्याना पासिंग गाड़ी है यह तो आगे इदर से निकल हो न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले